अगर आपने सब्सक्राइब बटन नहीं दबाए तो प्लीज सब्सक्राइब बटन दबाएए और बेल आइकन को हीट केजिए ताकि आप फ्यूचर में आने वाले मेरे वीडियो से नूटिफाइड रहे हेलो गाइज और जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत लोगों का ये प्रॉब्लम हो चुका है तो मैंने सोचा ये वीडियो में आपके साथ शेयर करूँ तो जैसे कि आप देख रहे हो मैं एक वीडियो एडिट कर रहा था अपने व्लॉग के लिए तो यहाँ पर एक वीडियो है जो 1.12GB का है बट वो ओपन नहीं हो पा रहा है ये प्रॉब्लम हुआ था क्योंकि मेरा लैप्टॉप जो है वो शट्डान हो गया था और फाइल ट्रांसफर अदूरी रह गये थी तो जब मैंने इसे ओन करने कोशिश की तो ये चल नहीं रह है और जबकि इसके और फाइल है जो मैंने सेम फॉन से लिये थे वीडियो वो आप देख सकते हो कि वो प्रॉपर तरीके से चल रहे है और बादे शब वीडियो सारे विडियो जम ए чल रहे है बट एक वीडियो नहीं चल रहे तो चल ये फटाफट चलते है और इसका fix देखते हैं सबसे पहले आपको दो फाइल लगेगे ffmpeg और recovery mp4 तो उसका लेंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा ये फाइल है और ये 7-zip फाइल exe का आपको इंस्टाल करना पड़ेगा अगर आपके वाइल इंस्टाल है तो ठीक है अगर नहीं है तो आप इंस्टाल कीजिए सबसे पहले ffmpeg का जो फाइल है उसको राइट लिक करके open with 7-zip करके उस पे extract कर दीजिए त्री डॉट्स जो है वो दबा के आप desktop पे new folder create कीजिए और उसमें आप ok दबाईए तो ये वो new folder में extract होगा जहाँ पर आपने उसका directory फाइल रखा है तो मैंने desktop पे रखा है आपके clarification के लिए तो आप इसके अंदर जाके देख सकते हो बाद में और अब उसके बाद right click करके आपको recovery को भी same करना है 7-zip के साथ जहाँ पर हम उने new mf pack को डाला था तो आपको वही करना है और ok दबाना है यहाँ पर फिर आप चेक करोगे new folder में जाके तो दोनों files है हमारे तो ये दोनों files को हमें cut करना है और ffmf पे जाके आपको paste करना है तो आप paste करने के बाद बिन में जाके paste करने के बाद आपको ये जो फाइल है उसको rename करना है fix और इसे आपको cut करके आपके computer के जो drive है कोई भी drive में आप paste कर से जैसे के भी माई computer में जाके मैंने eDrive को eDrive के अंदर मैंने पेश किया जहाँ पर मेरा files है working files तो आप बहारी paste कर सकते हो तो जैसे के मैंने यह आपर कर दिया पेश्ट इसके बाद आपको क्या करना है आपको raw files में जो आपका file है जहाँ पर broken file है उसे लेना है उसे copy करना है आपको तो जैसे के मैंने copy किया है और फिक्स में जाके जहाँ पर फोल्डर किया था बिन में आपको सारे फाइल बिन में ही डालने है तो बिन में जाके आपको जैसे कि पता है कि यह फाइल वकिंग नहीं है तो मैंने इसको नेम दिया है पैड क्योंकि आप कुछ भी नेम दे सकते हैं file के लिए बट यह proper understanding के लिए मैंने bad name दिया तो file खराब है तो bad फिर उसके बाद आपको वापस से जाना पड़ेगा जो आपकी file है उसके और एक जो sample video है जो same camera से capture किया हो और video ही लगेगा और कोई मत कीजे तो उसे भी आपको bin में डालना है जहाँ पर हम लोग ने fix create किया था folder और उसमें आप देख सकते हो कि यह video चल रहा है तो मैं इसको नाम देता हूँ good तो एक video जो हमारा है वो bad है और एक good है जो चल रहा है तो ठीक है तो यह सारे चीज़े side में रखते है तो आप देख लीजे यह जो address है आपको वो copy करना है select करके आप डबर क्लिक करके उसको copy कर सकते हो select करके तो वीडियो को अंतक फॉलो करना नहीं तो आप कोई भी step पे अफस सकते हो तो उसके के बाद आपको क्या बना है simple है आपको windows पे क्लिक करके cmd ट्राइब करना है cmd ट्राइब करने के बाद कमांड पर राइट क्लिक करके उसको administrator rights देना है और ok दबाना है तो आपके सामने कुछ ऐसी screen आईगे c drive windows system 32 अब आपको करना क्या है आपको change drive का कमांड देना है तो cd लिखके space backslash और d जो की जो drive है वो हमें shift करना है तो drive का जो path हमने copy क्या था वो हमें click करना है उसके बाद जो file के अंदर है वो देखने के लिए directory के जर्वत है तो dir लिखना पड़ेगा तो dir लिखने के बाद आपको दिख सकता है जो भी files हमारे जो select हुए है fmpeg के folder में वो bin के folder में सारे दिख रहे तो अभी आपको करना क्या है आपको इसके बाद recover underscore mp4.exe space जो good folder है जो working file है उसका good.mp4 जो हमने नाम दिया था space double dash और analyze डालना है और enter दबाना है जैसे आप enter दबाओ कि यह जो अच्छी file है उसका कुछ file होता है जो executive h264 का extensions होता है वो यह properly जुसके codec से वो copy कर लेगा तो आपको क्या करना है इसे select करके यह files को select करके copy करके आपको notepad open करना है windows दबाके notepad open करके आपको सिफ paste करना है तो हमें यह लगेगी दो चीजे तो यह दो चीजे आप save करके रखिए जो मैंने select कि है result.h264 result.accext यह जो words है यहां तक आप copy कीजे copy करने के बाद वापस से आप command prompt पे आए और वहाँ पर लिखिए recover जैसे कि आप देख सकते हो हमें यही लिखना है recover underscore mp4 dot exe space जो हमारा bad वीडियो है उसे हमें अभी वह extension देना है तो space bad.mp4 और उसके बाद हमें space देकर जो हमने copy किया है result.h264 वह paste करना है space देने के बाद तो जबसे आप enter दोखे थोड़ा सा time देगा वह analyze करेगा आपके खराब file को और उस bad file को आपके good file का जो extension है उससे match करके वह recover करने की कोशिश करेगा और out of 100% 99% यह work करता है मैंने bot try किया और यह मेरे सारे खराब videos को proper करता है तो आप देख सकते हो process complete हो जुका है तो आपको उसके बाद का जो है fmpeg का पूरी line copy करनी है और सीधा आपको paste करना है यहाँ पर recovery वकरी कुछ नहीं डालना है सीधा paste करके enter दबाना है तो आप देख लीजे उसके बाद यह time लेगा कुछ समय लेगा क्योंकि मेरी file 1.12 जी भी किया आपके अगर बढ़ी होगी तो जादा time लेगा तो time लेगा fix करने में तो patience रखे और जैसे आपका यह जो खतम हो जाएगा तो आपको वापस से यही दिखेगा e fix mp4 का जो address है वो फिर आपको सब कुछ बंद करना है और वापस से आपको fix folder पर जाना है जो हम लोंने create करके हमारे files में डलाता तो आप bin में अगर जाओगे तो आपको एक file मिलेगी result करके तो आप देख सकते हो result mp4 करके file generate होगी वही file आपकी जो है जो खरापती उसे recover कर दिया गया है तो यह software काफी बहतरीन है तो आप जरूर वीडियो को लाइक कीजिए अगर आपको यह useful use में आता है और share कीजिए यह video थाकि और भी लोग अगर किसी को कुछ problem है तो वह solve अचाए तो ठीक है टिल एन टेक केर एवरिवन बाए झाल झाल झाल